नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं vishal wable live YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ ब्लॉगिंग करियर के बारे में। दोस्तों बहुत सारे लोगों ने ब्लॉगर नाम का वर्ड सुना है, अगर नहीं सुना है तो आज की वीडियो के बाद आपके जो डिफिकल्टीज है या फिर आपका जो डाउट है ब्लॉगर के बारे में वो छूट जाएगा। यहाँ पे ब्लॉगर में आप करियर कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे आपकी इनकम कितनी जनरेट हो सकती है, यहाँ पे ब्लॉगिंग आप पार्ट टाइम कर सकती है या फिर फुल टाइम, ऐसे बहुत सारे सवालों के बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब लोगों को बहुत बहुत सॉरी कहना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा हो सकता है आवाज़ आने वाली वीडियो में थोड़ा सा खराब हो जाए, लेकिन यहाँ पे मैं वीडियोस डालना बंद नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहली बात ये आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ पूरा का पूरा देखिए, ताकि वीडियो पे वॉच टाइम ज़्यादा आए। और वॉच टाइम ज़्यादा आने से होगा ये कि वीडियो की जो बाकी लोगों को है वो रिकमेंडेशन में आ जाएगी और ये जल्दी से जल्दी ये चैनल 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली बात अगर मैं बता दूं ब्लॉगिंग में आप कैसे करियर बना सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे इंडिया नहीं पूरी की पूरी वर्ल्ड में ऐसे हजारों लाखों वीडियोस आपको यूट्यूब पे जो बता देती है कि आप ब्लॉगिंग में आपका करियर कैसे बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको वो बातें नहीं बताऊंगा जहाँ से आपको कहाँ से रजिस्टर करना है, आपको कहाँ पे एड्स लगानी है वगैरह वगैरह, ये बातें नहीं बताऊंगा। मैं आपको सिंपल वे में ब्लॉगिंग करियर के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे कोई कौन सी भी चीज़, यानी कि how to make chapati, how to make bhaji, how to make कोई भी चीज़ जो आपको जानना चाहते हैं या फिर कोई भी न्यूज़ आप पढ़ना चाहते हो, तो होता है क्या जब आप गूगल पे सर्च करते हैं तो यहाँ पे वो उसके रिलेटेड जितने भी डाटा है वो आपको गूगल दिखाता है। यहाँ पे गूगल पे जो डाटा आते हैं उन डाटा के कुछ वेबसाइट पे वो आप डायरेक्ट हो जाते हैं। यानी अगर आपको लगा कि ये जो साइट है अगर मुझे देखनी है तो आप अगर उस पर क्लिक करेंगे तो आप उस पेज पे जाएंगे, जो कौन सा भी पेज हो, डोमेन बोलते हैं उसका टेक्निकल चीज़ों में वहाँ पे उसको डोमेन बोलते हैं, जहाँ पे .com .in होता है, यहाँ पे उस साइट का नाम होता है, जैसे कि www. कोई भी चीज़ हो जिसका .in, ऐसी वेबसाइट्स रहती है। तो यहाँ पे बेसिक मैं आपको बता रहा हूँ कि ब्लॉगिंग कैसे होती है। तो यहाँ पे आप जब उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप रिडायरेक्ट होते हैं उस पेज पे। जब आप उस चीज़ पढ़ते हैं तो यहाँ पे होता है कि कहीं ना कहीं उस पेज पे ऊपर नीचे मिडल में कहीं पे भी एड्स आना स्टार्ट कर देती है और यहाँ से ही ब्लॉगिंग करियर स्टार्ट हो जाता है। अगर आपको वहाँ पे एड्स दिख रहे हैं तो समझ लीजिए जिसने भी वो लिखा है उसको अभी उसके पैसे मिलने वाले हैं, क्योंकि आपका जो इम्प्रेशन है यानी आपको एड जो दिखी है उसके कुछ पैसे गूगल उस इंसान को देने वाला है जिसने ये चीज़ लिखी थी। वैसे ही ब्लॉगिंग करियर स्टार्ट होता है। ब्लॉगिंग करियर सिंपल है, आपको करना ये होता है कि आपको लिखना पड़ता है, हर रोज लिखना पड़ता है, हर वक्त लिखना पड़ता है। जब आप लिखेंगे तो यहाँ पे आपके वीडियो आपके वेबसाइट पे धीरे धीरे ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगी और जब ट्रैफिक आना जल्दी से यानी ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगी तो यहाँ पे आपकी जो इनकम है वो आपको जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको मैं सिंपल में बता दिया ब्लॉगिंग क्या होता है। यहाँ पे अगली बात ये आती है कि ब्लॉगिंग में हम या फिर नहीं। तो दोस्तों देखिए, करियर बनाने के लिए कौन सी भी फील्ड हो वो उसमें आप करियर बना सकते हैं। इस चैनल पे लगभग मैंने 40 से 50 वीडियोस बना चुका हूँ, जहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ करियर्स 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 की बात की है। यहाँ पे आपको अगर करियर बनाना है तो आपको हॉनेस्ट रहना पड़ेगा, आपको कौन सी भी चीज़ चीटिंग नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे गूगल का प्रोडक्ट है। तो यहाँ पे आप चीटिंग के बारे में सोचना भी मत, अगर आप पकड़े गए तो यहाँ पे आपको जो इनकम है वो भी नहीं मिलने वाली, आपका अकाउंट डिसेबल हो सकता है। तो यहाँ पे आपको करना ये होता है कि आपको हॉनेस्टली हर रोज हर वक्त लिखना पड़ता है। जब आप लिखेंगे तो आपकी साइट पे धीरे धीरे ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगी, और जब अच्छी खासी ट्रैफिक आ जाएगी, यानी सपोज अगर आपके महीने के इनकम अगर 2-2.5 लाख रुपए हो रही है तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं करियर आपको बनाना है या फिर नहीं। दोस्तों अगर कौन सी भी जॉब हो, नॉर्मल जॉब में आपको 2-2.5 लाख तक पहुंचने के लिए लगभग 10, 12, 13 साल लग जाते हैं। लेकिन अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट करते हैं और हो सकता है अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस मिलना जल्दी स्टार्ट हो जाए, यानी 2 साल में 3 साल में, तो आप आपकी नॉर्मल जॉब छोड़ के ब्लॉगिंग को एज ए फुल टाइम भी स्टार्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आप एज ए स्टूडेंट है तो आप इसे पार्ट टाइम अभी स्टार्ट कीजिए, जब आपके पास ट्रैफिक अच्छी खासी हो जाएगी तो आप उसको फुल टाइम में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीसरा सवाल ये आता है कि ब्लॉगिंग में कितना इनकम हो सकता है। तो दोस्तों देखिए, ब्लॉगिंग में इनकम होने के लिए दोस्तों ये एक्चुअली फ्लक्चुएशन होता है, क्योंकि यहाँ पे एड्स कितने आ रही है, उसके इंप्रेशंस कितने हो रहे हैं, उस एड्स पे क्लिक्स कितने हो रहे हैं, तो इस हिसाब से आपकी जो इनकम है वो जनरेट होने वाली है। लेकिन आपको मैं बेसिकली बता दूं कि यहाँ पे अगर आप नॉर्मल ऑनलाइन जॉब करते हैं तो आपको 8-10 हज़ार रुपये महीने के मिल जाती है, अगर आप अच्छे खासे ट्रैफिक में आ जाते हैं। अगर आपकी ट्रैफिक धीरे धीरे बढ़ रही है तो यहाँ पे ये बात भी बहुत बड़ी हो जाती है कि आपका इनकम जो है वो लाखों में भी हो सकता है। दोस्तों इंडिया में नहीं, इस पूरी की पूरी वर्ल्ड में ऐसे बहुत सारे ब्लॉगर्स है जो इवेंट ब्लॉगिंग करते हैं। यानी अगर सपोज दीपावली आ रही है, होली आ रही है, या फिर जन्माष्टमी आ रही है, या फिर कौन सा भी बड़ा त्यौहार आ रहा है, उस वक्त वो करते ही है कि उस वक्त उन्हें हायर किया जाता है कुछ वेबसाइट से। उन वेबसाइट्स पे जहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारा ट्रैफिक है, उन वेबसाइट पे हायर करने से होता है कि वो लोग उस वेबसाइट के लिए कुछ कंटेंट लिखते हैं, कुछ कंटेंट लिखने से वो वेबसाइट उनको कंटेंट को पब्लिश कर देती है, और यहाँ से उन वेबसाइट्स की जो इनकम है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। क्योंकि यहाँ पे जो इवेंट ब्लॉगिंग करते हैं वो फुल टाइम ब्लॉगर्स होते हैं। यहाँ पे उनके लिए सब बातें, उन्हें सब बातें पता होती है कि कौन सी चीज़ लिखनी चाहिए, कौन सी चीज़ पे ट्रैफिक आने वाली है, कौन सी चीज़ पे लोग सर्च करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ी बात हो जाती है कि आप कौन सा कंटेंट लिख रहे हैं, लोग क्या सर्च कर रहे हैं या फिर नहीं। या फिर सबसे बड़ी बात ये आती है कि आपका कंटेंट सर्च होने के बाद क्या लोग उसकी तरफ आ रहे हैं, उसके बाद उसके ऊपर ऐड आ रहे हैं, इसके बहुत सारे फैक्टर्स पे वो आपकी जो इनकम है वो जनरेट होने वाली है।
तो ये तो हो गया ब्लॉगिंग में आप कैसे करियर बना सकते हैं। यहाँ पे सबसे लास्ट बात ये आती है कि क्या आप ब्लॉगिंग को फ्यूचर में एज ए स्कोप के तौर पर दिखते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं क्या ब्लॉगिंग को स्कोप फ्यूचर में रहने वाला है या फिर नहीं। तो दोस्तों देखिए, जब तक गूगल है तब तक ब्लॉगिंग तो जाएगा नहीं, क्योंकि लोग कंटेंट को हर वक्त सर्च कर रहे हैं। और इस ज़माने में जिस ज़माने में जब हर इंसान के पास जियो है, तो यहाँ पे गूगल को तो बहुत सारे सर्चेस हर दिन में मिल जाती है। तो यहाँ पे आपके लिए भी और एज ए ब्लॉगिंग करियर के लिए बहुत ही ब्राइट फ्यूचर रहने वाला है, क्योंकि धीरे धीरे लोगों के पास टेक्नोलॉजी पहुंच रही है। टेक्नोलॉजी पहुंचने से लोग सर्च कर रहे हैं, सर्च से वो लोग आपके ट्रैफिक तक आ सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया आज की वीडियो के बारे में। दोस्तों वीडियो के एंड तक मैं आप सब लोगों के लिए बहुत बहुत thanks कहना चाहता हूँ, क्योंकि इस चैनल पे लगभग 333 यानी 333 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था तो ये चैनल जीरो पे था। तो मैं आप सब लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आपके सपोर्ट की अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप हो सके तो मेरे वीडियोस को व्हाट्सएप, फेसबुक पे शेयर करते दीजिए, क्योंकि इन वीडियोस शेयर करने से ही मेरे वीडियोस है उसके ऊपर ट्रैफिक आ जाएगी और धीरे धीरे ये जो चैनल है वो 1000 सब्सक्राइबर्स की जो फैमिली है वो जल्दी कंप्लीट कर देगा। और जब ये फैमिली कंप्लीट हो जाएगी तो आपके लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट रहने वाली है मेरी तरफ से। तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को प्लीज़ शेयर करते रहिए और इस चैनल को सपोर्ट करते रहिए। तो धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।